नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों, कल हम लोगों ने डिसाइड किया था मार्केट गिरेगा, मार्केट में शार्प फॉल आया और प्यारी बात क्या हुई आज के देखिएगा ट्रेड में कि आज हमें पॉजिटिव ओपनिंग मिल गई थोड़ी सी, तो वहाँ पे हम क्लियरिटी के साथ देखिएगा ट्रेड बना भी लिए गए और बहुत अच्छा देखिएगा प्रॉफिट हुआ है। टेलीग्राम पे चैनल पे आप जाके देख सकते हैं, मेरा फ्री टेलीग्राम चैनल है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। प्लीज़ वहाँ पे इसलिए ज्वाइन हो लीजिए ताकि आप देख सको कि मेरे ट्रेड्स क्या होते हैं, मेरे चार्ट्स क्या होते हैं, मेरी स्ट्रैटेजी क्या रहती है, तो आप वहाँ पे देख सकते हो। तो अब बहुत अच्छी अपडेट आ रही है, आरबीआई की रेट कट की प्रोस्पेक्टिव डेट्स आ रही हैं यहाँ पे, और ऐसा हो भी सकता है क्योंकि सरकार ने एक बहुत अच्छी चीज़ बताई है, गवर्नमेंट ने एक बहुत अच्छी चीज़ बताई है, और अगर ऐसा होता है तो आने वाले टाइम में जितना देखिएगा टाइम बीतने वाला है उतना ज़्यादा मार्केट देखिएगा हैवी बाइंग के साथ धीरे धीरे ऊपर बढ़ेगा। लेकिन ये भी याद रखना है कि आप अगर स्कैल्पर हो तो आपको सारी इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए। जैसे कि आज, आज बहुत सारे लोग आपको कैंडल पे कह रहे होंगे, आपको बहुत सारे अपने सेटअप पे वर्क करते हुए देखने को मिल रहे होंगे, बट नहीं, आपको कल की न्यूज़ पता होनी चाहिए कि कल फेड ने क्या किया। हमने आपको जो इन्फॉर्मेशन दी थी 5 बजे कल का जो वीडियो आया था उसमें हमने आपको इसी बेसिस पे इंफॉर्मेशन दी थी कि कल क्या होने वाला है। तो बेसिकली यहाँ पे ये चीज़ें ज़रूरी होती हैं स्कैल्पिंग के लिए कि कब मार्केट में स्कैल्पिंग के थ्रू देखेगा डाउन ट्रेंड आएगा और कब अप ट्रेंड आएगा। तो आप देख सकते हैं रेट कट टाइमलाइन जो है वो यहाँ पे डीबीएस की तरफ से आ चुकी है, और डीबीएस ने क्या कहा है, क्या टाइम दिया है, और अगर रेट कट देखिएगा उससे पहले ही स्टार्ट हो जाता है तो इससे अच्छी इंफॉर्मेशन, इससे गुड इंफॉर्मेशन मार्केट के लिए नहीं हो सकती। इसके साथ साथ 2 घंटे पहले एक ऐसी अपडेट आई है जिसमें देखिएगा आपको ये पता चल जाएगा कि रेट कट के चांसेस बढ़ सकते हैं क्योंकि इन्फ्लेशन और ज़्यादा कम हो सकता है। तो आप समझ सकते हैं कि आरबीआई को रेट कट किए हुए, रेट कट मतलब सॉरी रेट को पॉज किए हुए काफ़ी टाइम हो चुका है। तो अब अगला डिसीजन रेट कट का ही होगा जो BankNifty के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो उनकी एक्सपेक्टेशन क्या है ये देखिएगा, they aren't going to change anything on the rate front for the rest of this year, यानी कि इस साल वो कहीं से भी कोई चेंज करते हुए देखने को नहीं मिल रहे हैं। ये डीबीएस का अनुमान है, लेकिन मैं आपको कह रहा हूं कि जो रेटिंग एजेंसी बताती हैं उससे पहले ही कुछ ना कुछ एज में एग्जीक्यूट हो जाता है आरबीआई या सरकार या फिर देखिएगा किसी भी फ्रंट से। तो आप देख सकते हैं इकोनॉमिस्ट देखिएगा at DBS in Singapore Cuts will mostly take place in March 2024। अब आप देखिएगा मार्च का एक्सपेक्टेशन ये दे रही हैं, लेकिन आपको पता है आरबीआई ने मल्टीपल टाइम ये देखिएगा ये बता, बता बात कही है कि वो रेट बढ़ाने वाले तो नहीं है, मतलब रेट बढ़ाने से रिलेट तो कोई बात नहीं होनी है। तो जैसे ही देखिएगा आरबीआई को एक हेल्दी स्ट्रेंथ मिल जाती है, एक कंफर्टेबल लेवल मिल जाता है इन्फ्लेशन में, जो कि इस न्यूज़ के बाद कंफर्म हो चुका है। एडिबल ऑयल की न्यूज़ जो कि आपको देख सकते हैं कि कीमतों में इतना ज़्यादा निचला स्तर आ चुका है कि वो एक साल के निचले स्तर पे पहुंच चुके हैं। और एडिबल ऑयल आपको पता है एसेंशियल आइटम है और इससे इन्फ्लेशन पे काफ़ी फर्क पड़ता है। आप देख भी सकते हो इनका कंपोनेंट भी कितना है। तो अगर तेल की कीमतें इतनी ज़्यादा गिर रही हैं तो इसका मतलब है इन्फ्लेशन में काफ़ी बड़ी राहत मिलेगी। तेल की कीमतें गिर कितनी रही हैं ये भी पता होना चाहिए आपको। तो आप देख सकते हैं कि इन्फ्लेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी बड़ा देखिएगा रिलैक्सेशन मिल सकता है, क्योंकि 29% डाउनफॉल आया है एडिबल ऑयल में। तो आप समझ सकते हैं कि सरकार को और देखिएगा आरबीआई को क्या चाहिए कि इन्फ्लेशन उनकी रेंज में रहे। उनकी रेंज क्या है, 4% नीचे की यानी कि लोअर बैंड और 6% ऊपर की। तो अगर आप देखेंगे the retail prices of refined sunflower, refined soybean oil, refined palmolein, तो देखिएगा फॉलन 29%, 19%, 25% आप देख सकते हो लगातार। तो ये चीजें बहुत बड़ा रिलैक्सेशन है, ये इन्फ्लेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बड़ा रिलैक्सेशन है। और सरकार इलेक्शन में पहले जाने से देखिएगा मिडिल क्लास को खुश करना चाहेगी, जिसके लिए रेट कट के एक्सपेक्टेशन बढ़ रहे हैं कि रेट कट आने वाले टाइम में आपको जल्दी देखने को मिलेगा इस पर्टिकुलर डेट से भी। और ये एक बहुत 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 पॉजिटिव न्यूज़ है, क्योंकि आपको पता है 4.8% का इन्फ्लेशन हमें देखते हुए मिल रहा है, हम लोअर बैंड के ही आसपास हैं। और अगर इस तरीके की पॉजिटिव कंसेक्यूटिव न्यूज़ आती रहती हैं तो आपको पता है कि इन्फ्लेशन कंफर्टेबल लेवल पे रहेगा और आरबीआई कहीं ना कहीं एक हिंट दे सकता है, एक सिग्नल दे सकता है कि वो प्रोस्पेक्टिव रेट कट कब कर सकता है आने वाले टाइम में। तो ये दोनों चीजें क्या फायदा करेंगी? ये दोनों चीजें फायदा करेंगी आपके केवल BankNifty को, जिनमें आज देखिएगा बताया गया था कि आज इसमें गिरावट देखने को मिलेगी। तो BankNifty के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप चेकआउट करोगे तो BankNifty के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी बड़ा रिलैक्सेशन है, काफी बड़ी अपडेट है। आप जैसा कि देख भी सकते हो यहाँ पे क्लियरिटी के साथ यहाँ पे एक शॉर्ट कवरिंग बन सकती है कल के दिन में, तो फोकस करिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.